तो प्यारे बच्चों हमने लाश्ट टैने पिर आधनी कावर्सारणी के बात कर ली थी और सोच से अधिक परमानों क्रमांक रखने वाले तत्वों के नाम करने की बात कर ली थी अब हम जो टोपिक पढ़ेंगे वह हम पढ़ेंगे कि तत्वों का इलेक्ट्रों के विन्यास कि तत्वों को उनके कोस में कैसे वरते हैं उनके जो तत्वों में जो इलेक्ट्रों होते हैं उन इलेक्ट्रों को कैसे वरते हैं जिसको हम क्या कहेंगे इलेक्ट्रों के विन्यास कि यहां पर देख्थे हैं, सब उन और तक को कि एक्ट्रों का इलेक्ट्रों का इलेक्ट्रों का इस मिन्यास भरना मतलब इस इलेक्ट़्ों को भरने. सबसे पहले ही पता होना चाлеई, कि सबसी जो इलेक्ट्रोन हैं, हमारे पास में कितने होंगे कीसी भी तठ्धो के पास। तो प्यारे बत्चों, देखना समये, आपके पास में मान दो परमानू दिया गया है नाइडॉसर, और नाइडॉसर परमानू है इसका परमान परमान जो होता है साथ बार परमान जो में यह लिखो टो परमान कर को हम बहते हैं कर दो क्या दो आप नाएखोच बनला करमान करभा कि करेंक है किStop तत्तों में कोई भी तत्तों जितने Northern नंबर पर आते हैं जितने नंबर पर विभस्तित होता है उस्ततों को यह Пр tails के मिया सब्सकापर है कि आवर सान्में जो पर्मानु जितने नंबर पर आता है उसका संक्या को उसका प्रौानकर मान कहा जाता है यहां पर जो नाइट्रोजन जो पर्मानु है ये सा spricht नंबर पर आता है यहां आता है कि खीका कि आप बात करते हैं जिसमें किलेक्टों कितने होंगे कि ऑट कर से पास कि आपके पास में जितना जैना होता है उतना ही वोता है जितना E होता है, उतना ही क्या होता है, P होता है तो यहां पर आप प्लजन कितने होंगे 7 ओप्रो मिद्व नियुट्रॉन कैसे निकल तो नियुट्रॉन तो होता है a minus a minus p ठीक है, सर ए क्या होता है, यह जो परमारों भार दिया हुआ है इसको आफो में ऐसे दर्शाथ किसे दर्शाते हैं ऐसे दर्शाते हैं तो जब भी आप न्यूवतार निकाल लएंगे तो परी भार में से पर्मान कहें क्रेंगे गठा देंगे उपर वाल किस्टो संगे कॉल देंगे तो बैनी युद्रिम से कहला है यहांपर क्या होगा 14 मेनल पर्मानु के पास किने सन्मार्टों को सकती यह दुत नहीं हो सकती वह सबसीने कि या दिखेंगे कि कोई भी पर्मान जो होगा उसमें ज़ाइड प्रेंल के बराबर कोई बदेविक जो होंगी लेकिन एन का मान इनके बराबर हो भी सकता है हो भी सकता है तो एन का मान इनके बराबर नहीं हो सकता है लेकिन जैड इवपी हमेशा समान होगी क्या कहना चाहरा हो फ्रेंड मैं बोल हाँ प्यार बच्चों कि हमारे पास में जो परमान करमांक है परमान करमांक की जो संक्या होगी वहीं कि लेक्ट होगी अब बात ही करते हैं कि सब न्यूट्रों क्या होगा जो न्यूट्रों जो होगा वो परमान करमांक को घटा देंगे तो हमारे पास में न्यूट्रों की संक्या आरज है अगर क्या तो दुगना से कम हुआ या दुगना से थोड़ा ज़्यादा हुआ तो इसमें L कमान कभी समान नहीं आए गा वाकि तीनों समान होंगे एसे कि एग्जापल अ करते हैं आपास हो और सुन परणों तुंक होगा कि यहां पर कितना होगाई स्टुड़ा है कि यहां पर जाएड़ द मान जाएगू हुआगे क यहां पर परमान न्यकिन होगे ज्यादा तो यहां पर आपके पास में जैड इवर पी तो क्या हुआ जमान लेकिन नहीं है ठीक है बच्चों अब हम बात करते हैं कि इलेक्ट्रोनिक विञ्यास की कि किसी भी परमाणून में उसके परमाणून परमाणून जो होगा वही क्या कहलाएगा और इन्हें कि आपके ही कि इलेक्ट्रोन विञ्यास की जो परीग होगी वहीं को हमने बोल सकते हैं इसको सफ्रिक्र सथ ढफ़ाइं कई सड़पन सबड़्स इस से का मतलब क्या होगा? इस से का मतलब होगा जाती हो S और कुछ S होगा? 1S ठीक है? इस से का मतलब क्या होगा? 2S और इस P का मतलब क्या होगा? 2P इन दोनों के एक साथ 2 कतम होगा अपर क्या दिखेंगे? 3S 3P अपको नाएगा? 4 आएगा? यहाँ आएगा 4S और इस D का मतल होगा 3D स्रेंग है तो फिर बताता हूं कि दीब लोग में हम चार स्रेनिंग की बात करते हैं 3D स्रेंग, 4D स्रेंग, 5D स्रेंग, 6D स्रेंग, यह 3D के तत्तों होंगे, यहां पर हार पास मैं जाएगा 4P, अब इसके बात करते हैं को न आएगा 5S, 4D, 5P स्रेंग, अब इसके बात करें, इस सैटम्कों न हो जाएगा 6S, इस फैटम्क न तो होगा app, app जो उल्कोस होंगे, app जो ग्लोग होगा, उसके अतर्ट्वाद करेंगे, और कितना होगा कि यह हमेशा जो गाइए एस से कितना कम होगा दो कम होगा तो यहां पर आएगा फोर है यहां पर पॉनाएगा पास नहीं पर पास नहीं होता है यह नंबर और पी हमेशा लेकिन जो दी जो होगा उसको बोलेंगे कितना कम होगा एक कम होगा और अब अधी में हमारे पास दो ही शरी नहीं आती है को रैप हुए फाल ठीक है अब इलेक्ट्रों पिन्यास के बात करते हैं तो यहां करा हूं जर्नली गुरूप से देखें तो कोई भी एक तत्तु लेते हैं जैसे ही कि हमने तत्तु यहाथ जो परमानों दिया वो लिया सोड़ें और सोड़ें परमानों कितना होता है जारा होत होता है तेखें कितना होता है अब इसमें एलैक्ट्रों भरेंगे यह सब्सक्राइब इस का सी फिखें है अब यह जो electron है, यह कौन से उपकोस में जाएगा, यह है उसी ब्लोग का तत्वे पहलाएगा, जैसे कि यहां दिखते हैं, 11 electron है तो हम कैसे बोलेंगे, समस्वें हमेशा एक ब्रanh होता है, एक hundredце में हम दो ही electron भर सकते हैं, 1 electron रहेगा, 1 रहında, मतलब कि इसका चक्रण जो होगा, गो होगा positive, और इसका चक्रण होगा, वह क्या होगा? यह होगा plus, minus 1 बॉटा, दो यह होगा plus, minus, 1 बॉटा, 2 होगा! बिसम्जें बिसमें हम नमें इसा रख रख सकते हैं, strengths-n, p जो फोर्ज होता है इसमें पांच कोस होता है, इसमें हमारे फिर रख सकते हैं, 10 बिसमें लख सकते हैं, और एक जो वह हमारे पास में होता है उसमें हमारे पास में हमारे पास में यह हो जाएंगे अगर इनका नाम करें तो यह होगा इसको मालों भी जय यह हो जाएगा इसको बोल सकते हैं ऑघ्जान अब में कि इसको लगाना है अब बता हो सब से पहले पोना हमारे पास में कि देसकते हैं कितने पास में और पर कितने हैं हमें 11 कितने भरदी हमें इमने 2 रागे चंद kommt आ रहा है हमारे पास में हमारे पास में csak कितने बरोगे में कितने बढ़ रहे हैं हमारे पास में ही कितने बर सकते हैं एक डो ती चार पांधे ड़ाइगा थ्री एपरट्री एप अब किसी भी तत्तों का इलेक्टरों के विद्यास नियास निखाल सकते हैं उस तत्तों का परमान परमान करने पता होना चाहिए अगर उस्त्रव का प्रमान तरमान हमैत पता है तो हम उस्त तर्व का इल्यक्त्रोंग विन्यास बहुत आसठांगी से इसके द्वारा निकाल happiness है तो यहां पर हम लिखते इल्क्रोंगों जिन्यास sous आपको हमेशा ऐसे मिकल भाएगे से इसका मतलुक्त क्या होगा कि यहां पर यह फर्ष्ट आवर्त का तक्तु अप्माश में सेकंड यह कौन चीक तक होगा यह कुनषी अप्माश्म हो जाएंगे फोर यह फिप्ज यह तक्तम आप्माश्में में जो थर्ड वर्ग है उसमें सबसे अधितम तक्तु पाए जाते हैं थर्ड भी जब वोने तीसरा जो वर्ड है सबसे अधितम तक्तु तक्तु पाए जाते हैं और कितने पाए जाते हैं अधितम पाए जाते हैं अधितम बाकी बाते हैं करेंगे अग्ले कि आसमें